महाराष्ट्र में कोरोना वायरस का संकट बढ़ता ही जा रहा है और ऐसे में महामारी में सबसे प्रभावित राज्य है महाराष्ट्र में कोविड-19 के नए मामलों ने राज्य सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। और इस बीच मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की पत्नी रश्मि ठाकरे की कमजोरी की शिकायत के बाद मंगलवार को एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें कि 23 मार्च को रश्मि ठाकरे की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी और ऐसे में कोरोना पॉजिटिव पाए जाने पर वह होम क्वारंटीन में थी। तो यहाँ आपको बता दें कि रश्मि ठाकरे ने 11 मार्च को कोरोना की वैक्सीन लगवाई थी। फिलहाल इलाज करवाने के लिए रश्मि ठाकरे को अस्पताल में भर्ती कराया गया और इससे पहले उद्धव रश्मि के बेटे और महाराष्ट्र सरकार में कैबिनेट मंत्री आदित्य ठाकरे भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। तो यहाँ महाराष्ट्र में कोरोना वायरस का संकट लगातार बढ़ता ही जा रहा है और इस बीच अब खबर सामने आई है कि सीएम उद्धव ठाकरे की पत्नी अस्पताल में भर्ती है। और अब महामारी से सबसे प्रभावित राज्य महाराष्ट्र में कोविड-19 के नए मामलों ने राज्य सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। और इसी बीच मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की पत्नी रश्मि ठाकरे को कमजोरी की शिकायत के बाद मंगलवार को एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें कि 23 मार्च को रश्मि ठाकरे की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी और ऐसे में कोरोना पॉजिटिव पाए जाने पर होम क्वारंटीन में थी। तो यहाँ रश्मि ठाकरे ने 11 मार्च को कोरोना की वैक्सीन लगवाई थी। तो यहाँ फिलहाल इलाज करवाने के लिए रश्मि ठाकरे को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। और इससे पहले उद्धव रश्मि के बेटे और महाराष्ट्र सरकार में कैबिनेट मंत्री आदित्य ठाकरे भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।